जय श्री कृष्णा दोस्तों, मैं मीतू, हम सबके channel be perfect with MEETU SHUBHAAYU में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। I hope आप सब स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। सो, दोस्तों, थंबनेल देख के आपको पता ही लग गया होगा आज मैं आपके साथ क्या शेयर करने जा रही हूँ। Because जो मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ इसका भी जब हम ओवरऑल मेकअप करते हैं, हम फुल कवरेज भी मेकअप ना करें, हम नॉर्मल मेकअप भी करते हैं, लेकिन जो चीज़ मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ उसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है और उसको प्रॉपरली किस तरह से करा जाता है, लाइक अ प्रो, एक प्रोफेशनल वे में कैसा करा जाता है, वो मैं आपसे आज शेयर करूंगी इस वीडियो में। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरी दोनों आईब्रोज कितनी नेचुरल लग रही हैं और बहुत मैंने इन्हें मतलब जल्दी करा है, ऐसा नहीं इसमें बहुत टाइम लगता है, बहुत जल्दी हो जाती हैं। सिर्फ बात होती है कॉन्सेप्ट को समझने की और प्रैक्टिस करने की। तो वही इस वीडियो में आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि हम अपनी EYEBrowPencil, क्योंकि जो आ, कहते हैं ना जो पाउडर आईब्रो होते हैं या पाउडर वाली आईब्रोज जो किट होती हैं या जेल होती है वो हर किसी के पास नहीं होती है, because मतलब हर कोई उनको यूज़ करना प्रेफर नहीं करता है, हर कोई कंफर्टेबल नहीं होता है, किसी किसी के लिए अफोर्डेबल भी नहीं होती है, इवन मेरे पास भी नहीं है। तो मैं अभी तक EYEBrowPencil ही यूज़ कर रही हूँ, इसलिए मैं आपको EYEBrowPencil से बता रही हूँ because EYEBrowPencil ऐसी है, अफोर्डेबल भी होती है, जनरली हर किसी की मेकअप किट में होती है और नहीं भी है तो होना चाहिए because it's plays an important role in your makeup. तो यहाँ मैं आज आपके साथ वही TUTORIAL शेयर करने जा रही हूँ कि हम EYEBrowPencil से अपनी आईब्रोज को कैसे like a pro fill up करें। तो आइए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
ये देखिए दोस्तों, मैंने अपनी आईब्रोज़ अभी फिल नहीं करी है। नंबर वन, सबसे पहले हमें आईब्रोज़ को सेट करना होता है, कॉम करना होता है, इसके लिए स्पूली आती है। अगर आपके पास ये ना हो तो उसका सेकंड ऑप्शन है, ये देखिए इस तरह की EYEBrowPencil आती है, स्विस ब्यूटी की है, इस पर ब्रश होता है तो इससे क्या हमारा स्पूली का काम बन जाता है। अगर आपके पास ये भी ना हो, सिंपल वाली EYEBrowPencil हो, तो आप क्या कर सकते हैं, जो हमारे बेकार टूथब्रश हो जाते हैं उनको भी हम एज अ आईब्रो कॉम या स्पूली यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास ये भी आपको यूज़ नहीं करना तो फोर्थ ऑप्शन होता है मस्कारा। जब ये हमारा ख़राब हो जाता है या सूख जाता है या ख़त्म हो जाता है तो आप इसको वॉश करके अच्छे से रख लीजिए, तो ये भी जो इसका ब्रश है, एप्लीकेटर है, ये स्पूली का काम करता है। लेकिन आप इसको ढक के रखिएगा, ओपन मत रखिएगा जिससे इसमें डस्ट ना आ जाए। तो ये चार ऑप्शन हो गए हमारे स्पूली के। अब हम सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले हमें आईब्रोज़ को अपने अच्छे से सेट करना होता है, कॉम करना होता है। जो मैंने आपको चीज़ें बताई इनमें से जिससे भी आप कंफर्टेबल हो उससे दो अपने आईब्रोज़ को अच्छे से कॉम कर लीजिए, because com करने से क्या होता है, एकदम आईब्रोज़ हमारी एक प्रॉपर पोजीशन में आ जाती हैं, प्रॉपर शेप में आ जाती हैं, जिससे हमें पता लग जाता है कि हमें आईब्रोज़ कहाँ तक फिल करनी है। तो ये देखिए यहाँ पे मेरी आईब्रोज़ को मैंने अच्छे से कॉम कर लिया है। नेक्स्ट स्टेप मैं यहाँ EYEBrowPencil यूज़ कर रही हूँ, because EYEBrowPencil ऐसी चीज़ है दोस्तों हर किसी के पास होती है। तो यहाँ पे देखिए मैंने स्विस ब्यूटी की डार्क ब्राउन है, ये EYEBrowPencil बहुत ही अच्छी अफोर्डेबल है, आप इसे ट्राई कर सकते हैं। इसमें ब्लैक कलर भी आता है।
तो यहाँ देखिए सबसे पहले हमें क्या करना होता है, हम जो पोर्शन लेते हैं सबसे आगे में लाइट, बीच में मीडियम और लास्ट में डार्क, इस तरह से फिलिंग करनी होती है। आगे बिल्कुल लाइट फिलिंग, बीच में मीडियम और साइड में बिल्कुल डार्क। तो यहाँ सबसे पहले हम देखिए हल्के हल्के हाथ से, कभी भी आईब्रोज को ना पेन की तरह मत चलाइए एकदम डार्क, बिल्कुल उसको नीचे से पकड़ के बिल्कुल हल्का हल्का चलाइए। और देखिए मैंने कितनी ही लाइट एक आउटलाइन ड्रॉ कर ली है नीचे। उसी तरह से मैं ऊपर आउटलाइन ड्रॉ कर लूँगी। आउटलाइन हमें उतनी ड्रॉ करनी है जितनी हमें मोटी आईब्रो चाहिए या जितनी हमें उस जैसे उसकी शेप रखनी है उस तरह से बिल्कुल हल्के हाथ से। देखिए यहाँ पे बिल्कुल हल्के हाथ से आपको दिख भी रहा होगा, बिल्कुल हल्के हाथ से मैंने अपने आईब्रोज को एक शेप दे ली है। अब हम स्टार्ट करेंगे फिलिंग का काम। फिलिंग हम स्टार्ट करेंगे सेंटर पोर्शन से। सेंटर में हमें मीडियम फिलिंग करनी है, यानी कि बहुत डार्क नहीं करनी है। अगेन फिर हम आईब्रोज को क्या है बहुत लाइट लाइट चलाएंगे। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो हम बाद में इसे डार्क कर लेंगे, हमें स्पेस दिखता है तो उसको फिलिंग करने के लिए। लेकिन इसको हमें पेंसिल की तरह नहीं चलाना है, बिल्कुल लाइट एक ब्रश की तरह चलाना है। देखिए जिस तरह से मैंने चलाया है। और स्टार्टिंग में जिस शेप में हमारे डायरेक्शन में बाल होते हैं उसी डायरेक्शन में देखिए इस तरह से हल्के हल्के हमें स्ट्रोक देने होते हैं, फिलिंग नहीं करनी होती, सिर्फ स्ट्रोक्स लगाने होते हैं ताकि जो स्टार्टिंग से हमारी जो आईब्रोज की फिलिंग है या आईब्रो की शेप है वो एकदम नेचुरल लगे। देखिए इस तरह से मैं ऊपर की तरह ऊपर की तरफ इसमें क्या स्ट्रोक्स लगाए हैं तो आप देख सकते हैं कितनी ही नेचुरल लग रही है मेरी आईब्रो, बिल्कुल भी ऐसे नहीं लग रही है कि अलग से कुछ करा है या बहुत ज़्यादा डार्क है। उसके बाद जहां आपको लगे आपको स्पेस दिख रहा है, वाइट पोर्शन दिख रहा है, उसको आप अच्छे से फिल कर ले। तो यहाँ देखिए कितनी परफेक्ट शेप आई है आईब्रो की और फिलिंग एकदम नेचुरल लग रही है, बिल्कुल भी डार्क नहीं लग रही है। डार्क EYEBrowPencil का दोस्तों, ब्राउन पेंसिल का ये भी फ़ायदा होता है आईब्रो का कि नेचुरल आपकी आईब्रोज है काफ़ी नेचुरल लगती हैं। तो मैं ज़्यादातर ब्राउन ही यूज़ करती हूँ। तो यहाँ देखिए आप दोनों आईब्रोज में आपको फ़र्क दिख रहा होगा, ये कितनी परफेक्ट दिख रही है और वो साइड वाली कितनी डाउन दिख रही है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या होता है दोस्तों, अगेन हम स्पूल या ब्रश किसी भी चीज़ से जिससे हम कंफर्टेबल हो उससे इसको दोबारा एक बार कॉम करना होता है। इससे क्या होता है हमारा जो प्रोडक्ट है वो इवनली स्प्रेड हो जाता है। और इसके बाद अगर हमें लगता है कि कहीं कम ज़्यादा है प्रोडक्ट, कहीं गैप्स दिख रहे हैं, तो उसको हम दोबारा से हल्के हल्के स्ट्रोक दे के फिल कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए मेरी परफेक्ट एकदम आईब्रो तैयार है, कुछ भी ज़्यादा कम नहीं लग रहा है, कहीं भी डार्क नहीं है, कहीं भी लाइट नहीं है और एकदम नेचुरल लग रही है, ड्रामेटिक नहीं लग रही है। तो इसी तरह से देखिए दोस्तों मैंने अपनी दोनों आईब्रोज को फिल कर लिया। तो ये था आज का TUTORIAL.
दोस्तों देखा कितना ही इजी है आईब्रो फिल करना, सिर्फ चीज़ों को समझना है और उनको प्रैक्टिस करनी है। बहुत जल्दी आप सीख जाएंगे अगर इस कॉन्सेप्ट से करते हैं, क्योंकि ये बिल्कुल परफेक्ट वे है अपनी आईब्रोज को फिलअप करने का। Because जब हम पूरा मेकअप करते हैं, आईब्रो हमारी अगर प्रॉपरली फिल नहीं होंगी तो हमारा जो आई मेकअप है वो पॉपअप होके नहीं आएगा। अब मेकअप में जो लुक आनी चाहिए वो नहीं आएगी, कुछ मिसिंग लगेगा। तो I hope दोस्तों आज आपके लिए EYEBrowFilling TUTORIAL हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल रहा हो तो वीडियो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट्स करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो छोटा सा बेल आइकन होता है उसे भी हिट कर लीजिएगा ताकि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइमली आपके पास पहुंचती रहे। सो, दोस्तों फिर मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।